निम्न में से किस हर्यक वंश के राजा ने पहली बौद्ध परिषद संरक्षण किया था? मीन्स की जो पहली बौद्ध परिषद संगीति जी भी इसे बोला जाता है, ये हुआ था। ये आपको महात्मा बुद्ध के मृत्यु के बाद ही हुआ था। चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में आपको पहला बौद्ध संगीति, फिर दूसरा होता है तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में, फिर तृतीय जो होता है ढाई सौ ईस्वी पूर्व में होता है, और चतुर्थ जो होता है फिर वो आपको कनिष्क के शासनकाल में होता है। तो ऐसे आप देखिएगा, तो ये बताना है कि जो प्रथम जो बौद्ध संगीति हुआ था उसी के बारे में ये बोल रहा है कि किसके संरक्षण में हुआ था, तो ये अजातशत्रु के शासनकाल में, ठीक। अजातशत्रु हर्यक वंश से आता है और हर्यक वंश के संस्थापक किसे माना जाता है? बिंबिसार को माना जाता है। ये भी ध्यान में रखिएगा, हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार था और अजातशत्रु के शासनकाल में सबसे पहला बौद्ध संगीति हुआ था, ठीक, जो कि राजगृह में हुआ था। दूसरा जो हुआ था ये वैशाली में हुआ था कालाशोक के शासनकाल में, जो शिशुनाग वंश से संबंधित है कालाशोक, इसके शासनकाल में हुआ था। तृतीय जो हुआ था अशोक के शासनकाल में हुआ था, जो कि मौर्य वंश से आता था और वो पाटलिपुत्र में हुआ था। और चतुर्थ जो हुआ था ये कनिष्क के, जो कुषाण वंश के शासक था, कनिष्क के शासनकाल में हुआ था और वो होता कुंडलग्राम कश्मीर जो है वहाँ पर हुआ था, वो चौथा बौद्ध संगीति, ठीक। तो ये चारों बौद्ध संगीति पूछ सकता है किसके किससे संरक्षण में हुआ था, कहाँ कहाँ हुआ था, तो मैं आपको बता दिया, उस समय राजा के नाम भी मैंने बता दिया। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य जो थे ये मौर्य वंश के संस्थापक माने जाते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, दूसरा है कि होमरूल लीग आंदोलन किसने प्रारंभ किया? जो होमरूल लीग आंदोलन है ये किसने प्रारंभ किया था ये आपको बताना है। तो ये किया गया था एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक द्वारा, ठीक, ये दोनों द्वारा ये किया गया था। और एनी बेसेंट का नाम जैसे ही आता है, ये भारत की पहली ऐसी आ, मतलब कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसकी पहली महिला अध्यक्ष थी। यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, भारतीय अगर पूछे कि भारतीय महिला वो कौन थी जो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी, तो वो बनी थी आपको सरोजिनी नायडू, जो कि 1925 के अधिवेशन हुआ था उसमें बनी थी, ठीक। लेकिन अगर ये पूछे कि सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी, तो वो उन्नीस सौ सत्रह में एनी बेसेंट बनी थी, ठीक। और एनी बेसेंट और लोकमान्य तिलक ही मिलकर होमरूल होमरूल लीग आंदोलन की शुरुआत किए थे, ठीक। तो दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, डी हो जाएगा, आराम से आप लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य ने जनसंख्या में नकारात्मक वृद्धि दर्ज की? मीन्स कि यहाँ पर जन, इनका जनसंख्या बढ़ा नहीं, ऊपर से इनका जनसंख्या घटा 10 साल में, क्योंकि 10 साल में हर 10 साल में आपको जनगणना होता है। तो 2001 से लेके 2011 के बीच में इनका जनसंख्या घटा था, मीन्स की नकारात्मक वृद्धि किया था, ये था नागालैंड, ये याद रखिएगा नागालैंड का। तो तीसरे के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किसने प्रतिपादित की? जो वैदिक काल है उसमें वर्ण व्यवस्था किसने प्रतिपादित की आपको बताना है। तो वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था प्रतिपादित करने का श्रेय माना जाता है मनु को, ठीक, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, देखिए वेदों की संख्या चार है, सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, सबसे बड़ा वेद भी है, ठीक, और उसमें गायत्री मंत्र का भी उल्लेख दिया हुआ है, तो ये सब याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? यामिनी कृष्णमूर्ति का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है, ये क्वेश्चन बार बार पूछता है। तो इनका संबंध है भारतनाट्यम से। सबसे प्राचीन शास्त्रीय नृत्य में भारतनाट्यम आता है, जो कि तमिलनाडु वाले क्षेत्र में ये होता है, ठीक।
एक होता है कथक, एक होता है कथकली। जो कथक होता है और कथकली दोनों में अंतर होता है। कथक जो होता है ये उत्तरी भारत में यूपी वाले क्षेत्र में होता है और कथकली जो है ये आपको केरल में होता है, ये याद रखिएगा। ओडिसी उड़ीसा का है और कथकली कहाँ का है? केरल का शास्त्रीय नृत्य है, ये याद रखिएगा। फाइव के आंसर डी हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, निम्न में से दूध गंगा किसकी सहायक नदी है? ये आपको बताना है, दूध गंगा किसकी सहायक नदी है, ठीक। आपके सामने क्वेश्चन ये रहा, दूध गंगा किसकी सहायक नदी है, ऑप्शन ये रहा, ठीक। तो दूध गंगा देखिए, दूध गंगा जो सहायक नदी है ये कृष्णा नदी की सहायक नदी है। किसका? कृष्णा नदी का सहायक नदी है, ठीक, ये याद रखिएगा। सबसे लंबी नदी जो विश्व के सबसे लंबी नदी अगर पूछे तो वो हो जाता है नील नदी, और विश्व की सबसे चौड़ी नदी पूछे तो वो हो जाता है अमेजन नदी, और जल प्रवाहित की दृष्टि से भी सबसे बड़ी नदी में अमेजन नदी का ही नाम आता है, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, भारत के सबसे लंबी नदी अगर पूछे तो वो होता है गंगा नदी, और गंगा नदी का ही सबसे बड़ा सहायक नदी यमुना नदी है, जो कि प्रयागराज, जो कि इलाहाबाद में आकर संगम होता है, ठीक, यमुना और गंगा जी का, ठीक। प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? गोदावरी है, इसलिए इसे दक्षिणी गंगा बोला जाता है। और दक्षिण भारत की गंगा में इसके सालों भर पानी रहने के कारण और पवित्र नदी माना जाता है यह भी साउथ में, तो ये आपको कावेरी नदी को बोला जाता है दक्षिण भारत की गंगा, ठीक। ये ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है तो आराम से आप लगा लेना होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ है। मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है ये आपको बताना है। मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो मोहनजोदाड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। मोहनजोदाड़ो का क्या होता है? मृतकों का टीला, इसका उत्खनन हो रहा था, काफी मृतकों का टीला निकल रहा था, ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक। मोहनजोदाड़ो पूछ सकता है कि किस नदी के किनारे स्थित है, तो यह सिंधु नदी के किनारे है मोहनजोदाड़ो। सेवन के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्न में से कौन विखंडन योग्य प्राकृतिक तत्व है जिसका विखंडन कर ऊर्जा प्राप्त किया जाता है? इसमें से बताना है कि कौन विखंडन योग्य प्राकृतिक तत्व है, ये आपके सामने ऑप्शन है। तो इसमें से कौन सा विखंडन योग्य प्राकृतिक तत्व हो जाएगा? तो यूरेनियम 235, इसका विखंडन कर आपको परमाणु बम में इस्तेमाल किया जाता है या परमाणु भट्टी में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। विखंडन से ही आपको तोड़ा जाता है इसको और इससे एनर्जी निकलता है। जैसे एनर्जी जो नाभिकीय एनर्जी प्राप्त करने की दो तरीका है, एक नाभिकीय विखंडन, एक नाभिकीय संलयन। संलयन में इसकी नाभिक को जोड़ा जाता है, जैसे कि सूरज के जो ऊर्जा का स्रोत है उसमें हाइड्रोजन के चार नाभिक जुड़ जुड़कर हीलियम के एक नाभिक बनाते हैं, वो नाभिकीय संलयन पर आधारित है। और नाभिकीय विखंडन में यूरेनियम या प्लूटोनियम बड़े बड़े जो नाभिक होते हैं उनको तोड़कर ही ऊर्जा प्राप्त की जाती है, ठीक। तो ऐसे याद रखिएगा। आगे चलते हैं, जैसे हाइड्रोजन बम हुआ, हाइड्रोजन बम में जो होता है ये आपको नाभिकीय आपको जो संलयन है उस पर आधारित होता है। जैसे सूरज के जो ऊर्जा का स्रोत है वो नाभिकीय संलयन पर ही आधारित है, और परमाणु बम में नाभिकीय विखंडन। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या है, तो राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या कितना है? तो राज्यसभा जो विशेष क्षेत्र से मनोनीत करते हैं ये बारह मनोनीत करते हैं राज्यसभा में। राज्यसभा को अस्थायी सदन बोला जाता है, राज्यसभा उच्च सदन भी इसे बोला जाता है। राज्यसभा में 250 अधिकतम संख्या हो सकता है इनके सदस्यों का, लेकिन अभी 245 पर ही चुनाव होता है, जिसमें से बारह विशेष क्षेत्र से राष्ट्रपति चुनते हैं, ठीक। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष कम से कम आपको आयु चाहिए, ये भी ध्यान में रखिएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखिए, साठ डिग्री कोण पर अनत आनत दो समतल दर्पणों के बीच जब एक वस्तु को रखा जाता है तब बनने वाले प्रतिबिंब की संख्या है। इसकी साठ डिग्री कोण दो, अब ये कोण है, ये साठ डिग्री के बीच में दो समतल दर्पण है, इसमें आपका कोई वस्तु रखा जाता है तो जो प्रतिबिंब बनेगा ये कितना बनेगा, ठीक, ये कितना बनेगा ये आपके सामने ऑप्शन है। तो प्रतिबिंब बनेगा, देखिए अब साठ बोल रहा है तो तीन सौ साठ बटा में साठ कर दीजिए और माइनस यहाँ पर वन कर दीजिए, मीन्स की सछा के छत्तीस माइनस वन हो जाएगा तो ये पाँच गो आपको प्रतिबिंब बनेगा। यही नब्बे अगर रहता, मीन्स की नब्बे दोनों के बीच में रहता एंगल, तो ये नौ चौके छत्तीस और एक घटा देते तो तीन हो जाता प्रतिबिंब की संख्या, ठीक। तो ये याद रखिएगा, साठ डिग्री बनेगा तो चार पर, ए, पाँच प्रतिबिंब बनेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि राजाजी राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से किस राज्य में स्थित है? जो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है ये किस राज्य में स्थित है ये आपको बताना है। तो सबसे पहला जो राष्ट्रीय उद्यान बना था जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ठीक, जिसे हेली नेशनल पार्क भी बोला जाता था, वो, वो वहीं आपको राजाजी राष्ट्रीय उद्यान भी मिलेगा। मीन्स की कहाँ? उत्तराखंड में, उत्तराखंड में मिलेगा। ये हो जाएगा इसके आंसर उत्तराखंड में। पलामू मिलता है झारखंड में, ये याद रखिएगा। असम में तो डिब्रू सैखोवा हुआ, काजीरंगा हुआ, मानस हुआ, ठीक, ये सब आपको असम में मिलता है। उड़ीसा में सिमलीपाल हुआ, ये सब रिजर्व मिलता है। तो ग्यारह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ग्यारह के आंसर हो जाएगा आपका ए। असम में सबसे ज़्यादा चाय भी होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। और सबसे बड़ा जो नदी द्वारा द्वीप है माजुली द्वीप, ये असम में ही पड़ता है, ये ध्यान रखिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा बनाया हुआ। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, सभी जातिवाचक संज्ञा का समूह है, इसमें से सभी जातिवाचक संज्ञा का समूह कौन सा है ये आपको चूज करना है और बताना है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, सभी ऑप्शन यहाँ पर है। जातिवाचक संज्ञा के समूह को चूज करना है और बताना है कि इसमें से कौन से जातिवाचक होगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, तो देखिए इसमें से जातिवाचक संज्ञा अगर पूछे तो लड़का हो जाएगा, नागरिक हो जाएगा, कार हो जाएगा, ये सभी जाति का इंगित कर रहे हैं तो ये जातिवाचक में आ जाएंगे, ठीक। तो बारह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आराम से आप लगा सकते हैं बी। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, राष्ट्रीय एकता दिवस को मनाया जाता है, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है और किसके जन्मतिथि के उपलक्ष्य में? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हमारे प्रथम गृह मंत्री या प्रथम उप प्रधानमंत्री बने थे, उनके ही आपको जन्मतिथि के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। उनका भी जन्म जो हुआ था ये गुजरात में ही हुआ था। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, ठीक। और राष्ट्रीय एकता दिवस इकतीस अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है, ठीक। ये याद रखिएगा। तेरह के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, आराम से लगा लीजिएगा, इकतीस अक्टूबर। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम, जैसे विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है, वैसे ही विटामिन सी का रासायनिक नाम आपको बताना है। विटामिन बी वन का तो रासायनिक नाम थायमीन होता है, ठीक। विटामिन सी एक प्रकार का एसिड होता है, इस टाइप से ही इसका नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक। अब ज़्यादातर एसिड मीन्स अम्ल होता है, ज़्यादातर आप देखिएगा खट्टे फलों में ही आपको विटामिन सी मिलता है। सबसे ज़्यादा जो विटामिन सी मिलता है ये आंवला में मिलता है, ठीक। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो सकता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो चौदह के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, नागार्जुन सागर बांध जिस नदी पर स्थित है वो है, नागार्जुन सागर बांध जो है ये किस नदी पर स्थित है ये आपको बताना है, ठीक। तो नागार्जुन सागर बांध जो है ये आपको कृष्णा नदी पर स्थित है, किस पर? कृष्णा नदी पर स्थित है, ठीक।
आराम से लगा लीजिएगा, पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, भारत में प्रथम आम चुनाव हुए, जो भारत में प्रथम आम चुनाव हुए थे वे कब हुए थे आपको बताना है। भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए थे, तो ये देखिए उन्नीस सौ इक्यावन बावन से हुए थे, इसको उन्नीस सौ बावन में भारत के प्रथम आम चुनाव हुए थे। अब उससे पहले संसद के रूप में जो आपको संविधान सभा था वही काम करता था, ठीक है। यहाँ पर मैं बता दूँ कि जब संविधान सभा के रूप में वो संविधान सभा काम करता था तो उसकी अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद करते थे, और वहीं जब लोकसभा के तरह काम करता था वो, ठीक, संसद के तरह काम करता था, तो उसकी अध्यक्षता करते थे गणेश वासुदेव मावलंकर, ठीक, ये याद रखिएगा। इसलिए जो आपको बाद में चुने भी गए लोकसभा के प्रथम स्पीकर गणेश वासुदेव मावलंकर जी को ही, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सोलह के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। देखिए हमारा संविधान तो ऐसे लागू हुआ था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, पूर्णतः संविधान लागू हो गया था, ये ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, एक तत्व ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करता है, यह यौगिक जल में विलय है, संभावित तत्व है। यह यौगिक जल में विलय होना चाहिए तो ये संभावित तत्व है। एक तत्व ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर कर उच्च गलनांक वाला, देखिए उच्च गलनांक वाला निर्मित करता है कोई, ठीक, यौगिक, तो ये बताना है इसमें से कौन सा यौगिक हो जाएगा, तो इसके आंसर हो जाएगा कैल्शियम, और कैल्शियम जल में आपको घुलनशील भी हो जाता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। इसके आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सिलिकॉन जो है ये अर्धचालक है, सिलिकॉन का आपको चिप बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, ये बात ध्यान में रखिएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, थारू जनजाति पाई जाती है, जो थारू जनजाति है ये कहाँ पाई जाती है? देखिए सबसे ज़्यादा जो जनजाति पाई जाती है ये पाई जाती है मध्य प्रदेश में। थारू जो जनजाति है ये हमारे तराई वाला जो क्षेत्र है ना, जो हिमालय के तराई वाला क्षेत्र में हुआ, जैसे यूपी के तराई वाला क्षेत्र, बिहार वाला क्षेत्र, सब उत्तर में जो स्थित है तराई वाला क्षेत्र, उसमें आपको थारू जनजाति पाई जाती है, ठीक, ये याद रखिएगा। अट्ठारह के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, भारत में पंचायती राज व्यवस्था को लागू करने वाला प्रथम राज्य था। तो भारत में जो पंचायती राज व्यवस्था है इसको लागू करने वाला जो प्रथम राज्य था वो बताना है। देखिए पंचायती राज या ग्राम पंचायत के बारे में हमारे संविधान के डीपीएसपी जो है, जो संविधान के भाग चार में है, उसके आर्टिकल चालीस में पहले से प्रावधान था, लेकिन इसको संवैधानिक दर्जा देने के लिए और इस पर प्रभावी कानून बनाने के लिए आप देखिएगा कि दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सबसे पहले आपको दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को उस समय आपको जवाहरलाल नेहरू थे, राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज की शुरुआत किया जा गया था, राजस्थान के नागौर जिले से आपको पंचायती राज का। और फिर इसे बाद में जाकर देखिएगा तो उन्नीस सौ आपको बानवे तिरानवे में आप देखिएगा कि मिला तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा, ठीक। और उसी समय से आप देखिएगा कि हर पाँच साल के बाद पंचायत की चुनाव होता है, मुखिया चुने जाते हैं और पंचायत में अलग-अलग पैसा के भी आवंटन किया जाता है। और पंचायती राज जो है ये विषय राज्य सूची का विषय है, ये ध्यान में रखिएगा, राज्य सूची का विषय है। आगे चलते हैं उन्नीस के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। राजस्थान जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है, ये भी ध्यान में रखिएगा। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है।
क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस क्या कर रहा है, ईर्ष्या का सही वर्ण विच्छेद बताना है, संधि विच्छेद नहीं यहाँ बताना है, ठीक, वर्ण विच्छेद बताना है, मीन्स कि एक एक वर्ण को इसको विच्छेद करना है, तोड़ना है, ठीक, कि एक एक वर्ण मिलकर ये कैसे बना है, ठीक, क्योंकि आपको पता है कि सबसे सबसे छोटी इकाई जो होता है ये वर्ण ही होता है, और वर्ण के मिलन से ही कोई शब्द वाक्य जो भी बनता है ये आराम से बनता है, शब्दों के मिलन से वाक्य बन जाता है, और जो शब्द बनता है वो आपको वर्णों के मिलन से बनता है, ठीक। तो ये ईर्ष्या का आपको विच्छेद करना है, वर्ण विच्छेद करना है, तो ईर्ष्या का वर्ण विच्छेद कीजिएगा तो क्या होगा आपको बताना है, इसमें से देख लीजिए। तो देखिए ये वाला आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा, ये आपको ईर्ष्या का सही आपको वर्ण विच्छेद में हो जाएगा, ठीक। तो बीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये आप आराम से लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस के संस्कृत व्याकरण के पिता किसे कहा जाता है? संस्कृत व्याकरण के पिता किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। संस्कृत प्राचीन लैंग्वेज है और सबसे प्राचीन लैंग्वेज में संस्कृत को माना जाता है, और संस्कृत के व्याकरण के पिता कहा जाता है पाणिनि को। किसे कहा जाता है? पाणिनि को, ये याद रखिएगा। इक्कीस के आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, निम्न में से किस राज्य में खेचपालारी झील स्थित है? खेचपालरी जो झील है ये, ये देख सकते हैं, खेचपालरी झील ये किस राज्य में स्थित है ये आपको बताना है, ठीक। ये इस झील का एक खासियत है ना कि इसमें अगर कोई भी पत्ती उत्ती गिरता है तो वहाँ पर जो पक्षी होते हैं वो तुरंत पत्ती को निकाल कर बाहर फेंक देते हैं। इसे बोला जाता है कि दैवीय प्रभाव है, इसकी लोक कथाओं में भी इसका जिक्र मिलता है। तो ये झील जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये झील जो है ये सिक्किम में स्थित है, और सिक्किम जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है, ये भी ध्यान में रखिएगा। सिक्किम जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य है और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य गोवा हो जाता है। तो ये याद रखिएगा, बी हो जाएगा इसके आंसर। क्वेश्चन नंबर आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, जल राशि जो भारत और श्रीलंका को पृथक करती है कहलाती है। जो भारत और श्रीलंका को पृथक करती है वो कौन सी जल राशि है ये आपको बताना है। भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सा जल संधि या जल राशि पाया जाता है? तो ये पाक जल संधि या पाक जल राशि पाया जाता है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, एडम्स ब्रिज भी भारत और श्रीलंका के बीच में ही मिलता है, ठीक। रामेश्वरम के आगे जाइएगा तो मिलता है एडम्स ब्रिज। तेईस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, मिट्टी जो रेगुर मृदा के नाम से भी जानी जाती है वो है, मिट्टी का नाम बताना है जो कि रेगुर मृदा के नाम से भी जानी जाती है, वो कौन सी मिट्टी है ये आपको बताना है। आपके सामने ऑप्शन ये रहा, तो ये आपको बताना है। रेगुर को ही काली मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है, और ये ज़्यादातर देखिएगा तो महाराष्ट्र हुआ, गुजरात हुआ, आंध्र प्रदेश, इधर क्षेत्र में आपको काली मिट्टी की प्रधानता मिलती है, ठीक। काली मिट्टी में कपास सबसे अच्छा होता है, इसलिए काली कपासी मिट्टी भी बोला जाता है, ठीक। और काली मिट्टी आपको जैसे ही पानी पड़ता है ये स्वतः जुताई वाला मिट्टी होती है, ठीक, चिपचिपा एकदम हो जाती है, और जैसे ही धूप होगा पूरा फट जाएगा मिट्टी है, ठीक। तो ये आपको आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो भारत में मिट्टी पाई जाती है वो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, जो कि नदी द्वारा जो लाया जाता है मिट्टी उट्टी काट कर उससे बनता है। पुरानी जलोढ़ मिट्टी, नया जलोढ़ मिट्टी, खादर और बांगर जिसे बोला जाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, जैव विविधता समृद्ध होती है। जैव विविधता जैव विविधता समृद्ध होती है कहाँ पर सबसे ज़्यादा जैव विविधता मिलता है, ये आपको बताना है। तो जैव विविधता वहीं पर ज़्यादा मिलेगा जहाँ पर ज़्यादा पेड़ पौधे, ज़्यादा जानवर, ज़्यादा बारिश होता है, ज़्यादा धूप निकलता है। तो विशेष बात है जहाँ वहाँ ज़्यादा बारिश होगा। तो ये उस कटिबंधीय जो प्रदेश होते हैं जहाँ पर ज़्यादा सूरज चमकते रहता है आपको एकदम प्रकाश ऊपर एकदम से, ठीक, सालों भर बात किया जाए तो उसका प्रकाश काफ़ी ज़्यादा आता है, जिसके कारण आपको बारिश भी वहाँ पर ज़्यादा होता है। तो इस उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में आप देखिएगा तो ये आपको जैव विविधता समृद्ध मिलती है। और वहाँ पर क्योंकि वहाँ पर पेड़ पौधे काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, बारिश होगा तो पेड़ पौधे भी होंगे, जंगल होगा, उस पर आपको विविधता मिलेगा, बायोडाइवर्सिटी जिसे बोला जाता है। तो पच्चीस के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, शुष्क बर्फ किसका ठोस रूप है? जो शुष्क बर्फ बार बार हम लोग बोलते हैं, ये किसका ठोस रूप होता है, ये आपको बताना है। शुष्क बर्फ किसका ठोस ठोस रूप है? तो ये सी ओ टू का, कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसका ठोस रूप को ही हम लोग शुष्क बर्फ बोलते हैं, ठीक। और सी ओ टू के कारण ही ग्लोबल वार्मिंग, जो कि वैश्विक उष्णता जिम्मेदारी में सी ओ टू सबसे बड़ा है। सी ओ टू का क्या काम होता है कि ये प्रकाश के जो आपको ताप है उस अवशोषित कर लेता है, लेकिन बाहर नहीं निकलने देता है, ठीक, जिसके कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है, जैसे जैसे सी ओ टू का बढ़ रहा है। सी ओ टू कैसे बढ़ रहा है? जैसे पेड़ काटने से। पेड़ काटिएगा तो सी ओ पेड़ का क्या करता है कि कंज्यूम करता है, मीन्स कि ले लेता है सी ओ टू और ऑक्सीजन छोड़ देता है, ठीक। लेकिन अगर पेड़ आप काटते हैं तो क्या होगा, सी ओ टू वायुमंडल में ज़्यादा फैलेगा। वैसे भी जीवाश्म ईंधन जलाने से सी ओ टू निकलता ही है, ठीक, और और भी अलग अलग जो खतरनाक गैस है वो निकलते हैं। तो इसलिए बोला जाता है कि अपने लाइफ में ज़रूर पेड़ लगाना चाहिए और जितना हो सके ज़्यादा पेड़ लगाना चाहिए, पेड़ काटना नहीं चाहिए। जैसे हम लोग क्या करते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं और सी ओ टू छोड़ते हैं, ठीक। अगर पेड़ रहेगा ही नहीं तो ऑक्सीजन मिलेगा कहाँ से, क्योंकि सी ओ टू लेता है पेड़ और ऑक्सीजन छोड़ देता है हम लोग के लिए। तो छब्बीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा। नाइट्रोजन जो है ये वायुमंडल में सबसे ज़्यादा गैस पाया जाता है और उसके बाद ऑक्सीजन लगभग इक्कीस परसेंट के करीब, इसके बीस पॉइंट पंचानवे छियानवे परसेंट के करीब पाया जाता है, तो लगभग इक्कीस परसेंट याद रख सकते हैं ऑक्सीजन पाया जाता है दूसरे नंबर पर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, प व्यंजन का उच्चारण स्थान है। जो प प प बोल कर देखिए, प प प बोलिएगा तो दोनों ओष्ठ जो है, मीन्स की दोनों ओठ जो है वो सटता है एक दूसरे में, तभी उच्चारण होता पाता है प प ब का, ठीक। बिना सटाए ओठ प प ब नहीं बोल सकते आप, ठीक। तो ओष्ठ से इसका उच्चारण होता है, इसलिए इसको ओष्ठ ओष्ठ वर्ड बोला जाता है, ठीक। वर्ग जो होता है ये ओष्ठ से उच्चारण होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, गेटवे ऑफ इंडिया को निम्नलिखित में से किसने डिजाइन किया था? जो गेटवे ऑफ इंडिया है इसमें इसको किसने डिजाइन किया था आपको बताना है, ये आपके सामने ऑप्शन है। तो गेटवे ऑफ इंडिया का जो डिजाइन किया था ये कहाँ पर स्थित है? तो ये मुंबई में स्थित है, ठीक, मुंबई में स्थित है। और यहाँ पर जो जॉर्ज बिटेट थे इन्होंने ही गेटवे ऑफ इंडिया का डिज़ाइन तैयार किया था, ठीक। तो ये बी हो जाएगा इसका आंसर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, किस कारण से आकाश का रंग नीला दिखाई देता है? तो किस कारण से आकाश का रंग नीला दिखाई देता है ये आपको बताना है, आपके सामने ऑप्शन है। किस कारण से आकाश का रंग नीला दिखाई देता है? तो ये याद रखिएगा, तारे टिमटिमाते हैं उसका कारण प्रकाश का अपवर्तन है, लेकिन नीला जो दिखाई देता है ये प्रकाश के परिकिरणन के कारण दिखाई देता है। किसका? प्रकाश के परिकिरणन के कारण। और जो हीरा चमकता है यह टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन में इसकी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परिवर्तन के कारण होता है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, वह अवस्था जब सचमुच में युद्ध नहीं होता हो परंतु युद्ध का माहौल हमेशा बना रहता है, उसे कहते हैं, उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं उस अवस्था को, ये आपके सामने है। देखिए आप पढ़े होंगे टेंथ में, आ, मैं आपको बता दूं कि जैसे 1991 से पहले, मीन्स उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले जो यूएसएसआर था जिसका विघटन नहीं हुआ था, क्योंकि 1991 में यूएसएसआर का विघटन हुआ और उसी में से अलग-अलग बहुत से देश निकले, जिसमें सबसे बड़ा देश रसिया था। आपको उससे पहले अमेरिका और रसिया में क्या चलता था, जिसे यूएसएसआर बोला जाता था, आपको शीत युद्ध चलता था, मीन्स की बातों से युद्ध चलता था, ठीक। और ये बना रहता था कि कभी भी युद्ध हो सकता है, ठीक। और ऐसे आप देखिएगा तो अभी स्थिति क्या बना हुआ है, तो चाइना पक और इंडिया, अमेरिका, अब अमेरिका और चाइना के बीच में आप देख रहे हैं कि ऐसा तनातनी धीरे धीरे फिर से बन रहा है, ठीक, शीत युद्ध वाला दौर आ रहा है। तो ये शीत युद्ध कहलाता है। मीन्स की लगता है कि कभी भी युद्ध हो सकता है, लेकिन स्थिति वो बना रहता है, लेकिन वास्तव में अभी युद्ध होता नहीं है, तो बी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, थायमीन की कमी से होता है। थायमीन जो है इसकी कमी से कौन सा रोग होता है ये आपको बताना है। थायमीन जो विटामिन बी वन को ही थायमीन कहा जाता है, और इसकी कमी से आपको बेरी बेरी रोग हो जाएगा। बेरी बेरी रोग हो सकता है विटामिन बी वन की कमी से, या बेरी बेरी रोग हो सकता है, ये याद रखिएगा। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बत्तीस है कि निम्न में से कौन सा एक गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। इसमें से कौन सा बताना है जो गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, ये आपको बताना है, ठीक। तो ये आप देखिए, जिसमें से आप देखिएगा ऊपर के तीनों जीवाश्म ईंधन है और नीचे पवन, वायु या सूरज हुआ, इससे जो ऊर्जा प्राप्त होता है ये गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत होता है, ठीक। तो ये पवन जो हुआ, ये पवन वायु ऊर्जा, ये आपको गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है, ठीक। बत्तीस के आंसर डी हो जाएगा। भारत में अभी देखिएगा, अभी फिलहाल में तो सबसे ज़्यादा कोयले से ही जो आपको ऊर्जा प्राप्त होता है उससे ही अभी चलता है, काफ़ी ज़्यादा कोयले से ही, जिसे आपको थर्मल अलग अलग प्लांट लगाए जाते हैं वहाँ से निकलता है, ठीक, जो तापीय ऊर्जा कहलाता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखिए, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है ये किस दिन मनाया जाता है ये आपको बताना है। पहले भी मैं ये क्वेश्चन करा चुका हूँ आपको, बहुत बी आई क्वेश्चन है, इस बार पक्का ये क्वेश्चन आने वाला है। तो ये जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है ये अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है, ठीक, क्योंकि वेंकट रमन को जो रमन इफेक्ट खोजे थे उन्हीं के लिए, और जो उनको नोबेल पुरस्कार मिला था भौतिक के क्षेत्र में उन्नीस सौ तेईस तीस में मिला था। अट्ठाईस फरवरी को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, Indian Institute of Ecology and Environmental Environment निम्न में से कहाँ स्थित है? हाँ, यहाँ पर देखिए, Indian Institute of Ecology and Environment निम्न में से कहाँ पर स्थित है, जो संस्था है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है, ये याद रखिएगा, पूछ सकता है क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं है? ये बताना है कि इसमें से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं है, ठीक, बताना है। ये आपके सामने ऑप्शन रहा।
तो आंतरिक ग्रह नहीं है, तो आंतरिक ग्रह इसमें से हो जाएगा शनि। शनि जो हो है ये आंतरिक ग्रह नहीं है, यह बाह्य ग्रह में आता है, ठीक। आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह चलिए मैं बता देता हूँ, ठीक। ये रहा सूरज, ये रहा आपका बुध, सबसे नज़दीक ग्रह सूरज का, फिर उसके बाद आता है शुक्र, फिर उसके बाद पृथ्वी, और फिर उसके बाद मंगल, और फिर उसके बाद क्षुद्र पट्टी का बेल्ट आता है, ठीक। और ये सभी जो ग्रह है ना, इसे आंतरिक ग्रह बोला जाता है। ये सूरज के नज़दीक भी पाए जाते हैं और ये सॉलिड अवस्था में होते हैं, एक बात ध्यान में रखिएगा, और ठोस अवस्था में है। और ये याद रखिएगा जो सबसे नज़दीक है सूरज का वो है आपको बुध, और उसके बाद शुक्र स्थान, शुक्र का स्थान आता है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक शुक्र ही है, ये भी ध्यान में रखिएगा। शुक्र को जुड़वा बहन भी बोला जाता है पृथ्वी का, क्योंकि पृथ्वी की तरह ही दिखाई देता है। सांझ के तारा, भोर के तारा, सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह, ये शुक्र को ही बोला जाता है। बुध और शुक्र का कोई उपग्रह भी नहीं है, ये भी ध्यान में रखिएगा। पृथ्वी देखिए, पृथ्वी पर जीवन उपस्थित है। उसके बाद मंगल, मंगल ग्रह को लाल ग्रह बोला जाता है आयरन ऑक्साइड उपस्थिति के कारण, और इसका दो उपग्रह भी है, फोबोस और डेबोस। फिर उसके बाद बृहस्पति आता है, शनि आता है, यूरेनस, नेपच्यून, ये सब आपको जो ग्रह होते हैं ये बाह्य ग्रह में आते हैं, और ये सॉलिड अवस्था में नहीं होते, ये गैसीय और तरल अवस्था में होते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा। और ये सबसे बड़ा ग्रह सौरमंडल का बृहस्पति है, और इसी का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है, गैनीमीड है। लेकिन आपसे ये पूछे कि सबसे ज़्यादा उपग्रह किस ग्रह का है, तो वो शनि का। अब याद रखिएगा सबसे ज़्यादा जो उपग्रह है ये शनि का है, ये लेटेस्ट डाटा है, ये जरूर याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा उपग्रह है। उसके बाद बृहस्पति का है। शनि का एक उपग्रह का भी नाम याद रखिएगा टाइटन, ये ध्यान में रखिएगा। तो ये मैंने आपको टोटल क्वेश्चन कराया। शनि का जो आपको घनत्व सबसे कम होता है, इसलिए पानी में भी तैर सकता है, ये इतना कम घनत्व होता है। तो ये मैंने आपको बताया, कैसा लगा जरूर बताइएगा। वीडियो कितना स्कोर किया कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।